Welcome to Reasoning Expert, I am Rahul. तो मैं लेकर आया हूँ आज missing term in series. SSC-CGL का reasoning का टॉपिक रहता है ये। तो देखो इसमें क्या क्या आता है, देखो एक तो Alphabetical series आती है और क्या आती है, नंबर वन है ये, ठीक है। नंबर वन ये है, नंबर टू मैं लिख देता हूँ यहाँ पे नंबर सीरीज होती है, ठीक है। नंबर सीरीज का एक मैंने वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है प्लेलिस्ट में, तो वहाँ चेक कर सकते हो आप, ठीक है। Alphabetical series क्या रहती है, देखो टू टाइप्स की रहती है, एक तो Alphabetical वर्ड्स वाली सीरीज रहेगी या फिर String बेस्ड सीरीज रहेगी। तो हम ये दोनों ही पढ़ेंगे, लेकिन पढ़ने से पहले जो आपको क्या है पॉइंट्स टू रिमेंबर लिख देता हूँ मैं, points, points to remember, remember while solving these type of question, ठीक है। तो ये पॉइंट्स कुछ हैं जो आपको हमेशा क्या होना चाहिए, याद रखने हैं। तो गाइस देखो ये जो पॉइंट्स टू रिमेंबर मैंने लिखा हुआ है, आपको ये दो चीज़ें पता होनी चाहिए बस, अगर आपको इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, मतलब मिसिंग टर्म इन सीरीज का क्वेश्चन सॉल्व तो करना है, लेकिन मैं पहले वाले की बात कर रहा हूँ, Alphabetical series के टाइप के क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है, तो ये दो पॉइंट आपके माइंड में होने चाहिए। पहला पॉइंट क्या है, पर इसमें मोस्टली जो रहता है Alphabetical वर्ड्स वाली जो सीरीज रहती है उसमें क्या रहता है, मोस्टली आपको प्लेस वैल्यू पता होनी चाहिए अल्फाबेट्स की एंड उनके ऑपोजिट पता होने चाहिए, ठीक है। और ए टू जी का नॉर्मल सीक्वेंस, मतलब ए टू जी तक हम जाते हैं तो नॉर्मल जो हमारा सीक्वेंस रहता है वो, और रिवर्स वाला सीक्वेंस ही पता होना चाहिए, जी से ए, ठीक है, एक फॉरवर्ड हो गया और बैकवर्ड हो गया, ठीक है। नंबर टू क्या है, जो String बेस्ड सीरीज रहती है इसमें क्या होता है, देखो रिपीटिंग सीरीज बनती है यहाँ पे, ठीक है। Repeating series form of a combination, एक कॉम्बिनेशन रहता है वो हमें फाइंड आउट करना होता है, और हमें ब्लैंक स्पेसेस दिए होते हैं वो हमें फाइंड आउट करने होते हैं, ठीक है। तो ये एक रिपीटिंग सीरीज का कॉम्बिनेशन होता है, ये जो String वाला होता है, रिपीट होते रहेंगे, जो वर्ड्स है जो रिपीट होते रहेंगे, हमें बस वही फाइंड आउट करने होते हैं, ठीक है। पहला क्या है Alphabetical वर्ड्स वाला, तो पहले हम इसे हम पढ़ेंगे। तो गाइस क्वेश्चन ये जो वन है ना Alphabetical वर्ड सीरीज, पहले हम पढ़ रहे हैं Alphabetical series के अंदर आता है पहला Alphabetical वर्ड सीरीज, वर्ड्स की सीरीज है ये। तो मैंने क्या क्या बोला था यहाँ पे, प्लेस वैल्यू पता होनी चाहिए और ऑपोजिट लेटर्स पता होने चाहिए, ठीक है। तो देखो ए बी सी डी ये दिया हुआ है, यहाँ से एफ जी एच आई बन रहा है, फिर उसके आगे ब्लैंक स्पेस दिया है और पी क्यू आर, मतलब इसमें देखो मिसिंग टर्म को हमें फाइंड आउट करना होता है, ठीक है। जो हमारा मिसिंग वर्ड रहेगा उसे फाइंड आउट करना है, लेकिन ये सीक्वेंस करके बन रही है, ये हमेशा याद रखना, सीक्वेंस चलता है यहाँ पे, यहाँ, यहाँ से यहाँ अगर सेम सीक्वेंस है तो यहाँ पे भी सेम रहेगा और यहाँ पे भी सेम रहेगा, इसलिए इसे मिसिंग टर्म बोलते हैं, मतलब बाकी सब सेम है, बस ये मिसिंग वाला फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो देखो पहले हम चेक करते हैं चल क्या रहा है। देखो ए से एफ जा रहा है, A B C D E F, मतलब क्या हो रहा है ये प्लस फाइव का इंक्रीमेंट हो रहा है, यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है। बी से जी जा रहा हूँ तो B C D E F G, यहाँ पे भी क्या हो रहा है प्लस फाइव का हो रहा है। सी से एच जा रहा हूँ तो यहाँ पे भी प्लस फाइव का हो रहा है। डी से आई जा रहा हूँ तो D E F G H I, यहाँ पे प्लस फाइव का हो रहा है। मतलब हर एक लेटर से अगले लेटर का पाँच पाँच का डिफरेंस चल रहा है। तो देखो एफ के आगे कौन कितना लेटर, पाँच अगर मैं ऐड कर दूँगा एफ के आगे तो कौन सा लेटर आएगा, F G H I J K, मतलब के यहाँ पे आ गया, G H I J K L, L यहाँ पे आ गया, H I J K L M, I J K L M N अब मुझे चेक करने के लिए कि आगे वाले टर्म जो है मेरा जो वर्ड आ रहा है ये सही है कि गलत, तो के से आगे प्लस फाइव करूंगा तो K L M N O P सही बोल रहा है, प्लस फाइव है। एल से क्या हो देखो L M N O P Q, ये भी सही हो रहा है। M N O P Q R, ये भी मेरा सही हो रहा है। तो मतलब यहाँ सब जितना भी है वो क्या चल रहा है, यहाँ प्लस फाइव का इंक्रीमेंट चल रहा है। तो Alphabetical वर्ड सीरीज में यही होता है, या प्लस का हो सकता है या माइनस का, माइनस का हो सकता है, सिर्फ ये दो चीज़ें ही रहेंगी और तो कुछ होगा। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है स्ट्रिंग बेस्ड वाली सीरीज। स्ट्रिंग बेस्ड की क्या रहती है, देखो एक रिपीटिंग सीरीज चलती है, तो हमें ये फाइंड आउट करना है कि यहाँ पे कौन से अल्फाबेट्स ऐसे आएंगे जिससे हमारी सीरीज रिपीट हो रही है। तो देखो इसका भी एक डिफरेंट मेथड होता है सॉल्व करने का। तो पहले हमें सॉल्व कैसे करना है, देखो पहले टोटल कितने कर लो अल्फाबेट्स को वो कर लो, कितने हैं one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen, fourteen alphabets है। तो फोर्टीन का हाफ क्या होता है, देखो टू इंटू सेवन फोर्टीन होता है, ठीक है, होता है। तो गाइस देखो ये स्ट्रिंग बेस्ड का क्वेश्चन है, तो इसे सॉल्व कैसे करेंगे। देखो मैं एक और यहाँ पे वो लिख देता हूँ सेम ऊपर वाले की तरह, जिससे कि आपको समझने में क्या रहे, आसानी रहे, ठीक है। ये एक सीरीज लिखी है मैंने यहाँ पे। अब देखो मुझे पता है ये टोटल वर्ड्स और फिल इन द ब्लैंक्स मिला के 14 बन रहा है, तो 14 किस टेबल से जाता है, टू मल्टीप्लाई सेवन करो, टू सेवन आर फोर्टीन, ठीक है। तो आइदर मैं क्या करूं कि इनको क्या करूं, टू टू के पार्ट में क्या करूं, डिवाइड कर लूं, ठीक है, ये ऑप्शन है। या फिर ऑप्शन क्या है कि इसको सेवन के पार्ट में डिवाइड कर लूं, one two three four five six seven, ठीक है, सेवन के पार्ट में डिवाइड कर लिया, one two three four five six seven. अब मुझे क्या करना है, ये कंपेयर करना है इनको आपस में, ठीक है। तो देखो आपको एल एम दिख रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे एल मुझे भी दिख रहा है, तो मैं एम यहाँ पे कर दूंगा, ठीक है। एक मेरा फिल हो गया, ठीक है, एक मेरा फिल हो गया। अब देखो डैश एन डैश एम, ये आपको दिख रहा है, ये वाला, ये और ये एन डैश एम। अब देखो N dash N dash M, देखो ये, ये भी सेम बन रहा है, तो बीच में क्या आ जाएगा, यहाँ पे एल आ गया, ठीक है, और पहले क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा, तो N dash M N dash M, इस तरह से सिमिलैरिटी फाइंड आउट करनी होती है गाइस। देखो ये इसी तरीके से क्वेश्चन सॉल्व होता है और कोई तरीका नहीं है। तो देखो मेरे one two three fill-ups fill हो गए। अब आगे क्या बोल रहा है, एम डैश एन डैश, देखो एम डैश एन डैश मिल रहा है आपको, तो देखो M dash M dash N dash, ठीक है, एम डैश एन डैश ये भी हो सकता है, मुझे नहीं पता, या, या ये हो सकता है एम डैश एम डैश और आ, ये और एल नहीं, अब देखो यहाँ पे होगा क्या, यहाँ मैं कैसे फाइंड आउट करूँगा। चलो इतना तो मेरा मेरा सीक्वेंस बन रहा है सपोज करो, ठीक है। एम के आगे, एम के आगे एन है, तो यहाँ पे ऑप्शन से भी अगर मैं चाहूँ तो आंसर को क्या कर सकता हूँ, सॉल्व कर सकता हूँ, पर मैं पहले देख रहा हूँ कि वैसे करके वे बनता है या नहीं बन रहा है, ठीक है। N dash L M, N dash, N dash L M, देखो N dash L M, N dash L M, N dash L M, देखो बन तो रहा है लेकिन यहाँ पे ऑप्शन नहीं मिलेगा ना मुझे, वो वाला ऑप्शन मिल नहीं रहा है उस तरीके का। तो देखो एक और तरीका ये है कि अगर आप यहाँ पे कंफ्यूज हो जा रहे हो, ठीक है, टू टू का पेयर बनाया, मैं यहाँ कंफ्यूज हो रहा हूँ, तो एक और, और ऑप्शन पता है क्या है, फिलअप्स मेरे कौन कौन से भरे हैं, टोटल कितने, one two three four five, five blank spaces हैं, ठीक है, फाइव ब्लैंक स्पेसेस है। मैं टू का उससे बता रहा हूँ आपको, टू टू के पेयर में मैंने डिवाइड किया। तो पहला क्या था, एम, पहला एम है, दूसरा एल है, तीसरा क्या है, एन है, ठीक है, और दो लास्ट के ब्लैंक है। तो यहाँ चेक करो एम एल एन कहाँ पे मिल रहा है मुझे, M N, M L N मुझे बी वाले में मिल रहा है, तो मेरा आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। क्यों हो जाएगा, क्योंकि मुझे तीन वर्ड तो एग्जैक्टली पता चल गए हैं, लास्ट के दो मुझे पता नहीं चल रहे हैं, तो आप ऑप्शन से भी क्या कर सकते हो, इन्हें फाइंड आउट कर सकते हो। देखो अगर टू का ऑप्शन में आपको दिक्कत आ रही हो, अगर आप, आप सॉल्व करने लगे हो, आपको टू की प्रॉब्लम इसमें दिक्कत आ रही है, तो आप सेवन वाले से स्टार्ट कर सकते हो। देखो सेवन का स्टार्ट कैसे करना है, देखो एल डैश एन, देखो पहला ये देखो एल और ये, एल और ये, तो मैं यहाँ वन लिख लेता हूँ क्योंकि इससे मुझे याद रहेगा। एल एम, तो यहाँ मैंने एम रख लिया, ठीक है, एम रख लिया। अब देखो और यहाँ पे भी एल और एम आ रहा है, तो इसे मैंने वन वन काउंट कर लिया। अब देखो नेक्स्ट क्या है, एम एन डैश, ठीक है, एम एन डैश आ रहा है ना, एम एन डैश, देखो यहाँ से बताता हूँ मैं आपको, ये, ये वाला नंबर टू लिख लिया मैंने इसे, और कौन सा है ये, इसमें नंबर टू लिख लिया। तो पहले आ रहा है एम, तो यहाँ पे मेरा क्या आ जाएगा, एम आ जाएगा, डैश मतलब एन यहाँ पे आ रहा है, और यहाँ वाला मुझे नहीं पता, ठीक है, यहाँ वाला मुझे नहीं पता, तो मुझे यहाँ वाला फाइंड आउट करना पड़ेगा। देखो N dash M, N dash, N dash M आ रहा है यहाँ पे देखो, और ये और कहाँ पे ऑप्शन है यहाँ पे। अब गैस देखो ये तो हमारा कंप्लीट हो गया, वन वन के तीन पेयर आ गए, टू टू के भी दो आ गए, तो मेरा फिल इन द ब्लैंक्स कौन कौन से फिल हुए हैं, पहला हो गया है और एक ये वाला हो गया, अभी तक दो ही हुए हैं, टोटल तीन और बचे हैं। तो ये मैं कैसे फाइंड आउट करूँ, देखो एन डैश एम, ये दिख रहा है आपको, ऊपर से बताता हूँ, एन डैश एम एक ये वाला पेयर, और देखो ये, ये और ये, ये वाला पेयर, ये ये, ये दोनों सेम आ रहे हैं। तो देखो एन यहाँ पे आ रहा है तो मैं यहाँ क्या करूँगा, इसको एन को यहाँ लिख लेता हूँ, मतलब यहाँ जगह एल, मतलब एल यहाँ पर आ गया और एम यहीं रहेगा, ठीक है। ये बन गया। अब मेरा सिर्फ बचा क्या है, सिर्फ एक बचा है मुझे फाइंड आउट करने के लिए, ये वाला, ठीक है। तो देखो तो यहाँ से मैं क्या कर सकता हूँ, देखो यहाँ से मैं ऑप्शन के ऊपर देख सकता हूँ M L N, M L N, M और लास्ट में एल। तो देखो ऑप्शन बी ही रहेगा। अगर मैं दोनों ऑप्शन से कर रहा हूँ फिर भी मुझे हिंट मिल जा रहा है कि मेरा ऑप्शन क्या है, ऑप्शन नंबर बी ही है। तो देखो हर बार मैं ये नहीं बोल रहा कि ये वाला मेथड अप्लाई होता है ये हिंट करने वाला। तो अगर आपका दो से नहीं बन रहा है, दो से नहीं करना तो आप तीन से, तीन से ट्राई कर सकते हो इसको। पर मैं इसलिए ये बोल रहा हूँ क्योंकि फोर्टीन जो है ना मेरा, देखो फोर्टीन मेरा नंबर ऐसा था कि मेरा ये टू और सेवन से मल्टीप्लाई easily हो जा रहा है, ठीक है। टू सेवन ज़ार फोर्टीन। अगर मैं थ्री से करूंगा तो थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व ये बनेगा, तो दो मेरे लास्ट के बच जाएंगे, तीन तीन का पेयर बना लूंगा और दो मेरे लास्ट के बच जाएंगे, यही है ना। या फिर मैं चार चार का पेयर बना लूँ, बारह वो हो जाएगा और दो लास्ट का बच जाएगा, ठीक है। बट यहाँ पे फोर्टीन है तो आपको पहली प्रेफरेंस यही देनी कि पहले उसको देख लो वो किससे मल्टीप्लाई हो रहा है, टू और सेवन से हो रहा है तो टू का पेयर चेक कर लो या फिर फोर्टीन का। देखो काम चाहे दोनों में करो, आपको आंसर की हिंट मिल ही जाएगी, ठीक है। कोई टफ बात नहीं है कि आपको आंसर नहीं मिलेगा, आंसर की हिंट मिल जाएगी और आंसर वही होगा आपका। पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं होती वहां पे। हिंट मिल जाए ना, अगर तीन अल्फाबेट्स की हिंट भी मुझे मिल जा रही है, बाकी वहां पे ऐसे नहीं है, तो वही मेरा आंसर होगा, ठीक है। और गाइस देखो मोस्टली लोग बोलते हैं कि कभी भी आया तो तीन का पेयर से ही स्टार्ट करना चाहिए पहले, पर हर बार ये रूल फॉलो नहीं होता। देखो मैं फिर से लिख के बताता हूँ आपको, सपोज करो मैं ये लिख लेता हूँ L dash N dash M N dash L M dash N dash L और एम, ये लिख लिया मैंने। अगर अब मैंने तीन तीन के पेयर में डिवाइड भी कर देता हूँ, सपोज करो, ठीक है, वन टू थ्री, लास्ट के दो बच रहे हैं मेरे। देखो यहाँ पे एल एम है, यहाँ पे एल है, डैश और एन है, तो यहाँ मैं एम लगा देता हूँ, ठीक है, बन गया मेरा ये। अब dash M N dash M और एन, देखो ये यहाँ तो कहीं बन रहा है, देखो एल एम एन बन रहा है, लेकिन यहाँ पे एल एम एन, तो यहाँ पे एल लगा दूंगा तो ये भी बन जाएगा, ये भी हो गया। अब देखो यहाँ चेक करो, N dash L, N dash L ये बन रहा है, एन डैश एल मतलब एन, देखो यहाँ पे अगर लिखा है ना उसने डैश नहीं, यहाँ ये ये पैटर्न नहीं चलेगा। तो मुझे अब तक दो मेरे अल्फाबेट्स पता चले हैं, कौन कौन से, एम और एल पता चल गया मुझे। आई का फाइंड मैं कैसे करूंगा, एन डैश एल, देखो एन डैश एल यहाँ नहीं है, और कहाँ है एन डैश एल, देखो यहाँ पे है एन डैश एल, ठीक है, N dash L, N dash L, N तो नहीं आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये ये देखो तीन के उसमें मेरा मुश्किल है करना मुझे, या फिर हिंट वगैरह लग जाए कहीं से, एम डैश एन, एम डैश एन नहीं ये भी नहीं है। N dash L N dash L नहीं, एन डैश एल यहाँ पे तो है, देखो N dash L M N dash L M बन रहा है। एन से पहले क्या है एम तो देखो बन गया M M M N N ठीक है डैश डैश एल एम ठीक है, हो गया। अब तीन वर्ड्स मुझे पता चल गए एम एल और यहाँ पे एक एम है, ठीक है। अब देखो L M N M N dash L देखो यहाँ बाकी दो वर्ड्स का मुझे नहीं पता चल रहा M N dash L M N dash देखो M N N dash L M N dash L M देखो ये भी ऐसा नहीं है, यहाँ पे एम है तो यहाँ पे एन एन है तो वो नहीं हो सकता। तो देखो अब मुझे किस, कैसे हिंट कैसे फाइंड आउट करना है? टोटल फाइव है, पहला वर्ड एम आया, दूसरा एल आया, तीसरा ब्लैंक है, चौथा एम आया और पांचवा भी ब्लैंक है। देखो एम एल और एक छोड़ के M M L M L यहाँ पे भी है एम एल यहाँ पे भी है, ठीक है? एक छोड़ के एम एक छोड़ के एल आ रहा है, एक छोड़ के एम आ रहा है। तो देखो फिर से मेरा हिंट यही आ रहा है। अगर मैं दो से भी कर रहा हूँ सेवन से कर रहा हूँ या थ्री का पेयर बना रहा हूँ, तब भी मेरा हिंट क्या आ रहा है ऑप्शन नंबर बी। तो आपको ये नहीं करना है कि आपको थ्री का ही बनाना है। देखो अगर सपोज करो थर्टीन आ जाता है तो थर्टीन के लिए आप क्या करोगे, थ्री इंटू फोर करोगे, मतलब तीन तीन के चार पेयर बना लोगे और एक सिंगल रह जाएगा, ठीक है। या फिर और क्या कर सकते हो आप, चार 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 आठ नौ ग्यारह बारह और एक सिंगल रह जाएगा। ये ये पेयर भी अपना सकते हो। बस इन दोनों में से आपका आंसर फाइंड आउट हो जाएगा, तीन या फोर से। तो आपको और ज़्यादा डिफिकल्ट वो करने की ज़रूरत नहीं है। बस जैसे ही आपका देखो आपको लगे ना आपको कुछ हिंट मिल रहा है ऑप्शन में, मान लो आपके दो ऑप्शन या तीन ऑप्शन फिल हो रहे हैं, तो पहले उसे वहाँ क्या करो, टैली कर लो। यहाँ पे जो आपके गिवन ऑप्शंस दिए ना ए बी सी डी, वहाँ चेक कर लो कि जो फिल इन द ब्लैंक्स में जो आपके अल्फाबेट्स है वो वहाँ सेम आ रहे हैं। तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा था, M L N M L N, ठीक है, ये तीन मेरे बन रहे थे, तो मुझे पता लग गया कि मेरा आंसर यही है, क्योंकि और जगह पर ऐसा कोई आंसर नहीं दिया होता। अगर सपोज करो और जगह पे भी यहाँ तक सेम आंसर देता है तो आपको कुछ ना कुछ करके आगे वाला वो फाइंड आउट करना पड़ेगा, तभी जाके आपको पता चलेगा। तो जितनी प्रैक्टिस करोगे ना इन सब क्वेश्चंस की, उतना ही आपको क्या रहेगा, बेनिफिट रहेगा। इस टाइप के क्वेश्चंस मैं कल लेकर आऊँगा, total five to ten ten questions ले आऊँगा इस वाली सीरीज के, ठीक है, और बताऊँगा अलग अलग पैटर्न, किस किस पैटर्न सॉल्व कर सकते हो। देखो हर बार यही रूल अप्लाई नहीं होता है कि आप पहले इन लेटर्स को काउंट कर लो फिर उसका हाफ कर लो, ऐसा नहीं होता है। सपोज करो आपके पास ये लेटर्स दिए, एक मान लो एक सीरीज दी हुई है, तो कभी-कभी आपको ऐसे देख के पता चल जाएगा कि सीरीज में रिपीटिंग कहाँ कहाँ पे अल्फाबेट्स आ रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे दिया ही ऐसा होगा कि आपको ये सब करने की जरूरत नहीं है, आप ऐसे ही फाइंड आउट कर लोगे। तो हर एक पैटर्न अलग-अलग रहता है इसमें, स्ट्रिंग बेस्ड में हमेशा यही नहीं होता है, मतलब करेंगे तो हम इसी तरीके से, लेकिन कुछ क्वेश्चन बिना इसके किए ही सॉल्व हो जाती है, क्योंकि, क्योंकि वो सीरीज ही ऐसी होती है, क्योंकि एम एन एन दिख रहा है तो वहाँ पे भी ऐसा ऐसा वर्ड दिख रहा होगा सेम टू सेम, तो आप खुद ही वहाँ फिल फिल करते रहोगे और आपका आंसर अपने आप निकल जाएगा। तो आपको ये सब करने की जरूरत नहीं है।
हाँ अगर आप कहीं लगे कि आपका वर्ड नहीं बन रहा है तो आपको ये करना है, ठीक है। पहले आप क्या करो, सबसे पहले सीरीज चेक कर लो। अगर वहाँ चेक करके देखो कि आपके कुछ बन रहा है या नहीं बन रहा है। अगर नहीं बन रहा होगा सेम टू सेम तो आपको ये वाला रूल अप्लाई करना है। पहले काउंट कर लो कितने लेटर्स और ब्लैंक्स है, फिर उनको हाफ कर दो, मतलब उसको मल्टीप्लाई कर लो, डिवाइड कर दो। टू सेवन आर फोर्टीन, या फिर आइदर मैं टू के पेयर में से डिवाइड कर दूँ या सेवन के पेयर में डिवाइड कर लूँ, लेकिन आंसर मेरा फिर भी वही आएगा जिससे मुझे हिंट मिल रहा होगा, ठीक है। तो आज के लिए बस मुझे आपको ये समझाना ही था कि इस टाइप के क्वेश्चंस आते कहते हैं। अब कल मैं ये सब क्वेश्चंस लेकर आऊँगा, कौन कौन से अल्फाबेट सीरीज के जो रहते हैं, missing term in alphabetical series. Number series का मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया एक वीडियो, अगर और चाहिए तो वो भी मैं आपको अपलोड कर दूंगा डिफरेंट टाइप का। लेकिन कल का जो वीडियो हमारा रहेगा वो रहेगा इनके ऊपर, अल्फाबेट्स के ऊपर और स्ट्रिंग बेस्ड वाली सीरीज के ऊपर, अल्फाबेट वर्ड्स और स्ट्रिंग बेस्ड वर्ड। तो अब आपको करना क्या है, अगर आपको ये सब चीज़ें क्या है समझ में आई हैं आज जो आपने पढ़ा, तो आपको करना क्या है, देखो चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है, और वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है। तभी करने हैं ये दो चीज़ें जब आप क्या करोगे, कुछ गेन करते हो मेरी वीडियोस देखकर। और देखो गेन आपको तभी होगा जब आप कंसंट्रेशन से पढ़ोगे, पक्का आपको गेन होगा, ये मैं आपको गारंटी देता हूँ। जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो लोग दूसरे वो भी यही सब चीज़ें पढ़ाते हैं, कहीं वो डिफरेंट तरीका नहीं होता है पढ़ने का, बस ये है कि आपको कहाँ पे समझ आ रहा है। बात वो है कि मेरा पढ़ाया हुआ आपको समझ ईजी लग रहा है या दूसरों का पढ़ाया हुआ आपको ईजी लग रहा है। तो मैं किसी को कंपेयर नहीं कर रहा हूँ अपने साथ या खुद को उनके साथ कंपेयर नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ इतना बोल रहा हूँ कि आप एक मुझे चांस दो, ठीक है, बस एक बार ट्राई करके देखो, आप पढ़ो, आपको समझ आएगा। देखो हमने जो पढ़ा है ना, हमने भी किसी न किसी के थ्रू ही पढ़ा है, तो हमें भी तभी याद है। और गेन तो करना ही चाहिए, कहीं से भी मिल रहा हो वो हर हर एक जगह से गेन कर सकते हो। कोई वीडियो देख लो, कोई ऑनलाइन लेक्चर ले रहे हो या बुक से पढ़ रहे हो तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो शॉर्ट शॉर्ट वीडियोस होती हैं ना, देखो कुछ इंपॉर्टेंट tips और वो रहते हैं, वो आपको हर एक बुक में नहीं मिलेगा, ठीक है, वो आपको खुद ही पढ़ना पड़ेगा, कहीं ना कहीं से आपको अरेंजमेंट करके वो पढ़ना पड़ेगा। तो वो तभी होगा जब आप और और वीडियोज़ या कोई कुछ भी देखोगे। तो जो भी मैं शॉर्ट वीडियोस डालता हूँ ना, वो आपको हमेशा देखने हैं। और जो कोई न्यू मेरा एस्पिरेंट्स या वो रहेगा, स्टूडेंट रहेगा, अगर वो इस वीडियो को देखकर उसे कुछ गेन होता है तो क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है। मैं ये क्यों बोलता रहता हूँ, क्योंकि इससे मुझे होप रहती है। अगर आप नीचे वीडियो में कमेंट करेंगे मुझे तो मुझे होप रहेगी कि नहीं बच्चों को समझ आ रहा है, तो मैं और एक बढ़िया वीडियो बनाकर करूँगा। ऐसे कोई करता ही नहीं है, मैं तो देखता रहता हूँ हर बार हर एक वीडियो में कि कोई ना कोई कमेंट करेगा, लेकिन कोई करता ही नहीं है, फिर भी मुझे होप रहती है। देखो होप कभी क्या करना चाहिए, छोड़ना नहीं चाहिए, हमेशा उम्मीद रखनी चाहिए कि कभी ना कभी वो दिन आएगा ही आएगा। तो कभी ना कभी हर किसी का दिन आता है। और देखो आप लोग अच्छे से पढ़ोगे तो आपकी सिलेक्शन हो जाएगी। बस देखो Reasoning का जो रहता है ना, अगर फिफ्टी मार्क्स की Reasoning है तो फोर्टी फाइव प्लस मैं SSC-CGL में आपका ले आऊँगा, प्रॉब्लम नहीं है। या फिर अगर बैंकिंग का Reasoning है तो वो थर्टी फाइव मार्क्स का रहता है, तो उसमें थर्टी प्लस दिलवाना वो मेरी प्रॉब्लम है, ठीक है। आपको सिर्फ पढ़ना है, tips, important notes, points to remember, कुछ भी रहता है वो चीज़ें मैं प्रोवाइड करूँगा, कहीं से भी करूँ मैं करूँगा, ठीक है। आपको बस पढ़ना है। तो बाय, टेक केयर, बड़े तरीके से पढ़ना, और कल मिलेंगे इसी वीडियो पे क्वेश्चन आंसर्स के साथ, ठीक है। तो बाय, टेक केयर।